हलो दोस्तों वेलकम टू मैचेन दोस्तों आज हम बात करेंगे बच्चों की आँखों की कैसी संभाग की जाती है और मैं आपको एक साथ उपाय बताऊंगे आप करोगे 100% बच्चों को फाइदा मिले था और बच्चे करते हैं उनको जल्दी फाइदा मिलता है और आपने देखा होगा बच्चों को जो बोला जाए तो वो कोई भी बात सुनते हैं करते हैं और फाइदा भी मिलता है आज की जमाने में सब को हाथ में फोन होते हैं गैजिस का जमाना है अब जब बड़े यूज करते हैं तो बच्चों को भी दिल होते हैं कि हम भी देखे क्या है और आज कल तो फोन का जमाना है तो बच्चे का पीछे हटने वाले हैं तो बच्चों को भी कही बार क्या होता है छोटी उमर में बच्चों के पोटे-बोटे चशमे लग जाते हैं और माबाप प्रिशान हो जाते क्या करें दोस्तों मैंने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया हुआ है बड़ो के लिए उपाय भी दिये हुए हैं काफी सारे टिप्स दिये हुए आंकों की संभाल कैसे करते हैं और ये वीडियो में बच्चों के लिए बना रही हूं लेकिन बच्चों के लिए बना रही हूं कि और बच्चों को हम जो वन जल्दी फायदा ही है. आज हम देखते हैं कि बपकी चुती बच्चों को बात सब्छाइब भी चैशंहना होता था आगा? आज समय के अनुसात सब्छाइब ज्माना है। वजोपितलनी होता है। सब्छाइब पर चंचा है जमाना, नहुंदी अनुसराइब हमें. एक टिप बताओंगे जिसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं हो और हर एक अपना अराम से कर सकते हैं बच्चे छोटा सो छोटा बच्चा अराम से कर सकता है यकिन मानी दोस्तों छोटे से छोटा बच्चा भी अराम से कर सकता है पस करना क्या है दोस्तों चोटा सा उपाय है करना क्या है जिसे सुबह आप उठते हो आपने लार का महत्वत सुना होगा ना लहार हमारी लार में बहुत जादा मेडिसनल प्रॉपर्टीज होती है जब हम सुबह उठते है ना पूरी रात जब हम सोते हैं तो क्या होता है एक करनिया काम करती है function करके सुबा दवा तैयार होती है इसलिए कहा जाता है ऐस लार को हमें वेस्ट नहीं करना है वह बहुत किमति है हमारे शरीर के kilo को the तीक करने के लिए तो सब्से बड़ी बिमार इसलिए सब को कहा जाता हैं हर किसी को सुबा खाली पेट पानी पीना चाहिए क्यों कहा जाता है क्योंकि लार जो रात को जो दवा बनी है ना वो लार की रूप में पेट में जाएगी तो हमारी बहुत सारी बिमारिया दिक होती है और साती साथ बच्चों के लिए सुबर सुबर बच्चों को क्या करना चाहिए वो ही लार लेनी है और लार को लेकर बच्चों को काजल की तरह आंकों पर लगाना है चोटी बच्चों को छोटा सा चोटा बच्चा भी अराम से लगा सकता है और मा को ध्यान रखना है माा अपनी कभी भी कोई एक दूसरे की लार नहीं लगा है वो किसी के शरीर में काम नहीं आईगी जिनके शरीर में जो पीड़ा है उसी की लार काम आती है ऐसी नहीं मा सुची कि मैं अपनी लार बच्चे को लगा बच्चो को फायदें, बिलकुल नहीं, जिसे अभी छोटा बच्चा है उसको आप बोल सकते हो जिनकी आँखों में चेश्मा लगा हुआ है, तो आप बोल सकते हो बच्चे को सुबह ब्रश बिना, शुबह उड़ते उनको अपनी हाथ में ला लेनी है और काजल की तरह आँखों में लगा देना है उसके बाद आप जाओ तो बच्चे को कहर दो कि 5-10 मिन लेट जाए या कैसे भी बस आँखों में ला लगानी है उसमें बहुत चमतकारी फायदे दिखेंगे और बच्चों को आप लगाएंगे अंस जाए कोई नुकसा नहीं और दोस्तों मैंने वीडियो जो बनायों में यदिगायए बड़ों के लिए बच्चे दवाई खाना सब पसंद कम करते लेकिन आपuito यह करते हुए बच्चे तो बच्चे को वह वीडियो देख सकते हो अगर बच्चे खा सकते हैं नो मोरे व किजिक